आशा करता हूँ आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। सबसे पहले तो आप हमारा शानदार कोर्स UPSC प्रीलिम्स ये ज़रूर लीजिए, टारगेट UPSC प्रीलिम्स। इसमें डेली लाइव क्लास हो रही है, बहुत प्रैक्टिस करवाई जा रही है। चौदह टेस्ट सीरीज हम आपको दे रहे हैं, चौदह सौ सवाल। इतनी शानदार टेस्ट सीरीज आपने देखी नहीं होगी। हंड्रेड एंड टेन परसेंट आपका एग्जाम हम निकलवाएंगे। हिंदी और इंग्लिश दोनों में है। Current affairs then C SAT, ये सारी चीज़ें आपको मिलेंगी सिर्फ और सिर्फ तीन हज़ार रुपये में। और हमारा मोटिवेशन कोर्स, इनफैक्ट मेरा मोटिवेशन कोर्स आपने ज्वाइन किया कि नहीं, अभी इसी वक्त करिए। दो सौ रुपये का कोर्स है। इस तरीके के कोर्स बहुत ज़्यादा महंगे मिलते हैं। मोटिवेशन कोर्स नहीं है basically, it's a personality development course, ठीक है। और बीस प्लस लेक्चर्स होंगे, लाइव लेक्चर्स होंगे। तेईस अप्रैल से क्लास शुरू होगी, तो आप ऐप को जरूर डाउनलोड करें। तो आज हम बात करेंगे भाई ट्रेन्स की। यस भाई, जो हमारी ट्रेन्स हैं वो आपको सुपर फास्ट तो लगेंगी, लेकिन खाली नाम ही काफी है, बस नेम में ही है सुपर फास्ट। क्या असली में सुपर फास्ट है? यात्रीगण कृपया ध्यान दें, गाड़ी number this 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 platform number एक पे आ रही है, लेकिन विलंब है, डिले है। तो भैया सुपर फास्ट काहे की? भाई जब भारत राजधानी लॉन्च किया, राजधानी शताब्दी, पहले तो मतलब बैठना भी राजधानी में ऐसा होता था कि अरे यार राजधानी में बैठ गए या शताब्दी में बैठ गए। अब तो खैर बहुत ही कॉमन है। बदलता इंडिया, बदलता भारत और बदलती रेल। तो तीन मार्च, तीन मार्च 1969 को भारत ने राजधानी लॉन्च की। सत्रह घंटे लगते थे उस समय नई दिल्ली से हावड़ा, न्यू दिल्ली हावड़ा राजधानी थी। उस समय रेक्स भी अलग थे, आईसीएफ रेक्स थे, साढ़े चौदह सौ किलोमीटर का सफर होता था। तिरपन साल फास्ट फॉरवर्ड 2022 आ गया। कितने घंटे आपको लगता है? इस समय भी सत्रह ही घंटे लगते हैं। अरे यार तो घंटे कम होने चाहिए थे। और हाँ, पैसा बहुत ज्यादा बढ़ गया बिल्कुल। इंडियन देखिए राजधानी जो प्रीमियम ट्रेन है उसमें तो डायनेमिक किराया होता है। मुझे याद है मैंने राजधानी का किराया चेक किया, वो फर्स्ट क्लास और सेकंड क्लास का, तो भैया वो फ्लाइट के बराबर था। बट मैं हमेशा ट्रेन को ज्यादा प्रेफरेंस देता हूँ। अब वो तो मुझे फ्लाइट से इसलिए सफर करना पड़ता है क्योंकि टाइम बचाने के लिए, लेकिन ट्रेन इज द बेस्ट. भाई अगर आपको भारत देखना है तो रेल में ही जाइए, मजा आ जाती है। मतलब ट्रेन से ज्यादा मजा तो किसी में नहीं आता। और राजधानी में सर्विसेज बहुत शानदार होती है, जैसे सेंट्रल राजधानी, उसकी आप, आप जाइए, बस एक बार आप फर्स्ट क्लास में सफर करिए, आप भूल जाएंगे सब। वाकई में सर्विसेज होती है। लेकिन भाई आप अगर सुपर फास्ट की बात कर रहे हो, मुश्किल है। Indian railways की बात करें, कंट्रोलर एंड ऑडिटर जनरल ने ये देखा है, ऑडिट किया भाई अकाउंटेंट आर्टिकल 148 से लेकर 151 तक है ना, हमारा अकाउंटेंट होता है ना, सब कुछ रिव्यू करता है, सबका ऑडिट करता है कि भारत करोड़ों रुपए जो है वो फेंक रहा है, फेंक नहीं रहा है, स्पेंड कर रहा है, I am sorry, rail infrastructure को अपग्रेड करने में। लेकिन अभी तक टाइम ट्रैवल, जो ट्रैवल टाइम है, उल्टा बोल दिया मैंने, टाइम ट्रैवल, जो आ, समय लगता है एक जगह से दूसरी जगह जाने में, वो कम नहीं हुआ है। 2007 में रेलवे ने डिसाइड किया था कि अगर एवरेज स्पीड ऑफ ट्रेन और जो डाउन डायरेक्शन है वो 55 किलोमीटर प्रति घंटा ब्रॉड गेज जो अभी पटरियाँ होती है, नैरो गेज तो अब चलती नहीं है, और 45 किलोमीटर प्रति घंटा मीटर गेज पे रखें तो उसको हम सुपर फास्ट कहेंगे। समझ रहे हो? यानी कि अगर 55 किलोमीटर प्रति घंटा एकदम लगातार चल रही है वो तो सुपर फास्ट है, लेकिन ये तो बहुत लो बेंचमार्क है भाई, और तब से लेकर अभी तक इसको चेंज नहीं किया। 55 किलोमीटर प्रति घंटा यार, इतने में तो मैं स्कूटी चला दूँ, <laughs> है कि नहीं? कैग ने क्या, कैग ने ये फाउंड किया कि भाई देखो ढाई लाख करोड़ रुपए, ढाई लाख करोड़ रुपए खर्च किए गए हैं ट्रैक इंफ्रास्ट्रक्चर पे 2008 से लेकर 2018 तक, 10 साल तक, और अभी तक railway has failed to improve the punctuality. आपको पंक्चुअलिटी देखने को नहीं मिलेगी। लोग अचंभे में आ जाते कि अरे ट्रैवल टाइम यार पहले आ गई है ये। एवरेज स्पीड मेल एक्सप्रेस की कितनी है? 50 किलोमीटर प्रति घंटा, 50 किलोमीटर पर आवर। और आपके ये जो मालगाड़ियाँ हैं, मालगाड़ियाँ तो हमेशा रुकी ही रहती है, इसीलिए बड़ा बवाल भी होता है, डेडिकेटेड फ्रीट कॉरिडोर बना जा रहा है। 23 किलोमीटर प्रति घंटा। 478 superfast train, जिसमें से जो शेड्यूल्ड स्पीड ऑफ 123 ट्रेन है वो 55 किलोमीटर प्रति घंटे से भी कम है। शताब्दी और राजधानी में भी कोई बहुत ज्यादा इंप्रूवमेंट नहीं आया है। अभी कुछ तेजस, जैसे तेजस, तेजस में भी ठीक है, मतलब 100, 120, 120, 110, क्योंकि मैं तेजस से फ्रीक्वेंटली ट्रैवल करता रहता हूँ दिल्ली, न्यू, न्यू दिल्ली से लखनऊ। गतिमान, हाँ गतिमान थोड़ा 140, 150 तक चलती है, बस वो वही है। बाकी अगर आप एवरेज स्पीड देखो ना तो 100, 110, वो भी हर जगह नहीं। तो बहुत सारी कंप्लेन्ट्स लॉन्च की गई हैं कि भाई ये सुपरफास्ट ट्रेन क्यों लेट है। 2015, 16, 17, 18, 2015 में 9112 कंप्लेन, 2016 में 20,000 कंप्लेन, 17 में 35,000, 18 में 40,000। मेल और एक्सप्रेस ट्रेन की बात करें तो 29.64%, would you believe it, 29.64% सिर्फ टाइम पे आती है। 70 में से 100 में से 30 ट्रेनें बस टाइम पे आती है अगर मेल या एक्सप्रेस ट्रेन की बात करें, ठीक है। 20% जो है वो बिफोर टाइम कभी कभी कभार आ जाती है, ठीक है। और 50% जो है आधी ट्रेनें हमारी डिले ही चलती है। एक तो ये भी है ना कि एक ट्रेन को लेट कर दिया गया तो लेट कर ही दो। अब आप ये देख सकते हैं, ठीक है, average schedule speed of 2951 express train जो चल रही है, ये आप देखिए कि बिलो 30 खाली 2% है, 30 से 47.4% ये एवरेज स्पीड है, ठीक है। कितनी ट्रेनें चल रही है, 75 की स्पीड से ऊपर खाली 2.1% ट्रेन चल रही है। आपको मेजोरिटी ट्रेन इसमें 55 से 75 के फेर फेर में दिखेंगी, समझ रहे हो। अब टिकट्स का कंपैरिजन देख लो। देखो मिशन रफ्तार रेलवे ने बिल्कुल ये लॉन्च किया है, नो डाउट मिशन रफ्तार।
अब 2016 में लॉन्च किया कि इसमें जो मेल ट्रेन की स्पीड है वो 50 किलोमीटर से 75 किलोमीटर तक हम बढ़ाएँगे, पचहत्तर, पचहत्तर किलोमीटर प्रति घंटा तक बढ़ाएँगे। और फ्री ट्रेन मालगाड़ियों की स्पीड 50 किलोमीटर तक। रेलवे बहुत काम भी कर रही है, नए नए इंजन लेके आ रही है, काफी कुछ लोकोमोटिव्स, ठीक है। लेकिन अभी भी average speed of mail train जो है 2019 में वो सिर्फ 85 किलोमीटर प्रति घंटा थी, यानी कि इंप्रूवमेंट तो हुआ ही नहीं ना। और अगेन मालगाड़ियों की स्पीड जो थी वो खाली 23 किलोमीटर प्रति घंटा थी। अब रेलवे ने रोलिंग स्टॉक 100 से 160 किलोमीटर प्रति घंटा और ट्रैक को गजब तरीके से हम मॉडिफाई करेंगे, इंफ्रास्ट्रक्चर करेंगे, ये अडॉप्ट किया है। मैक्सिमम परमिसेबल स्पीड जो है वो 100 से 130 प्रति किलोमीटर प्रति घंटा रहेगी कुछ सेक्शंस में, हर सेक्शन में नहीं। देखिए ट्रैक की भी लिमिट होती है ना, मतलब हर जगह आप इतनी नहीं चला सकते वरना ट्रेन पटरी से उतर जाएगी, ठीक है। अब कैग के ऑडिट ने रिवील किया कि खाली 97.9%, सॉरी सिर्फ जो 3% ट्रेन है जो सर कि मैंने बताया, ये देख लो, यही ये सिर्फ they are वही खाली 75 से ऊपर चल रही है, बाकी सब 75 से नीचे चल रही है ऐसा। अब आप ये देख सकते हैं मैक्सिमम स्पीड। अब टारगेट क्या है? स्पीड ऑफ 160 किलोमीटर प्रति घंटा फॉर पैसेंजर ट्रेन्स और 100 किलोमीटर प्रति घंटा फॉर फ्री ट्रेन्स, ये टारगेट है। ये कई बार इसको फिक्स भी किया गया, लेकिन प्लानिंग के बावजूद भी मैक्सिमम परमिसेबल स्पीड एमपीएस में कोई भी चेंज नहीं आया, जितनी है उतनी ही है। शताब्दी और बाकी मेल ट्रेन्स जो है उनकी मैक्सिमम परमिसेबल स्पीड कितनी है? मैक्सिमम स्पीड तक वो जैसे शताब्दी 130 तक जाएगी और जो मेल ट्रेन्स है वो 110 तक जाएगी। 2019 की बात करें तो 9890 kilometre of golden quadrilateral diagonal routes they are only fit for operation. मतलब सिर्फ भारत में जितने ट्रैक्स हैं आप सबको ले लीजिए, इसमें से तीस, तीन हजार तीस किलोमीटर यानी कि खाली 30% रूट्स जो है वही 130 किलोमीटर प्रति घंटे तक जा सकते हैं, यानी कि 100 में से 30% रूट्स हाई स्पीडिंग रूट्स हैं, बाकी नहीं है। ये चीज है। अभी टिकट पे आएँगे। अब आप ये देखिए कंपैरिजन, आप देखिए भाई, ये आपका, आ, मतलब अगर आप उस समय देखो 3 मार्च 1969 को, ठीक है, तब भी 75 किलोमीटर प्रति घंटे से चलती थी न्यू दिल्ली हावड़ा राजधानी, और अब भी इतनी से चलती है। बॉम्बे राजधानी देखो, बॉम्बे राजधानी पहले 72 किलोमीटर प्रति घंटा, अब जाके 90 किलोमीटर, 18 किलोमीटर हुई है। मद्रास देखो 75 किलोमीटर, अब तो और कम, तो और ज्यादा ले रही है। तो आप ये देखो कि भारत में कहां, मतलब कुछ इसमें एज सच तो दिखता नहीं है। 30 साल हो गए रेलवेज मतलब राजधानी लॉन्च किए हुए, कुछ नहीं हुआ। गतिमान एक्सप्रेस की बोलते हैं कि टॉप स्पीड 160 किलोमीटर है, जाती है उतनी वहाँ तक नहीं जाती, टॉप मैक्सिमम है वो, लेकिन वहाँ तक जाती नहीं है, ये चीज है। मुंबई अहमदाबाद जो हाई स्पीड रेल सिस्टम है, बोला जा रहा है कि 320 से लेकर तीन सौ, साढ़े तीन सौ किलोमीटर प्रति घंटा तक चलेंगे। मुंबई अहमदाबाद से भाई बुलेट भी जाएगी, लेकिन क्या ये होगा देखना पड़ेगा।
टिकट्स देख लीजिए आप, साठ मिनट में अगर आपको जैसे पंद्रह सौ से पाँच हज़ार तक आपको देना पड़ सकता है, पंद्रह सौ तो आपको कभी नहीं देने पड़ेंगे, ठीक है, अगर आप फ्लाइट से जा रहे हो। मिनिमम यहाँ पे किराया अट्ठाईस सौ के करीब होगा, ढाई हज़ार से पाँच हज़ार आप मानिए, है ना। वो आप जब जैसे ही टिकट विंडो खुलती है तब कराएंगे, तब की बात है ये, ठीक है। और बस से आप देखिए अगर आपको 540 मिनट तो 1200 तक देना पड़ेगा, ठीक है। जैसे अगर आप साढ़े सात सौ आठ सौ किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से प्लेन चलता है तो एक घंटे का सफर आपको मान के चलिए कि तीन हजार से पांच हजार रुपए देने पड़ेंगे एक घंटे के सफर के लिए। मतलब कहीं पे आपको जाना है, वही सफर बस से आपका 540 मिनट में पूरा होगा। अब उतने आपको उसमें आपको बारह सौ रुपए देने पड़ेंगे, छह सौ से बारह सौ रुपए। ट्रेन से वही सफर जो है वो तीन सौ चालीस, तीन सौ अस्सी मिनट में पूरा होगा, उसमें आपको ढाई हजार रुपए देने पड़ेंगे। तो भाई इससे अच्छा तो फ्लाइट से ही चले जाओ, टाइम भी तो बच रहा है। अब बुलेट ट्रेन में तो खैर 120 180 मिनट, लेकिन किराया आपको फ्लाइट के बराबर देना पड़ेगा। और माइट बी पॉसिबल कि आपको मतलब दो घंटा, एक दो घंटा एक्स्ट्रा ही लगेंगे। तो अब आप ये देखिए कि कौन सबसे बढ़िया है, ज़्यादा चीप है, है कि नहीं। अब वही है कि 1997 से पहले जो चाइना की जो ट्रेन्स थी उनकी स्पीड थी 80 से 100 किलोमीटर प्रति घंटा, आपको पता है। और अभी अगर बात करें तो 120 से 300 किलोमीटर प्रति घंटे तक आ गई है ये, और वहां चलती है। चाइना की फास्टेस्ट ट्रेन है 1021 किलोमीटर, जो बीजिंग से नानजिंग तक का सफर है, उसकी एवरेज स्पीड 317 किलोमीटर प्रति घंटा है, ठीक है। ये देख सकते हैं आप चाइना में मैक्सिमम स्पीड कितनी है, जो लेंथ है, जो रेल लाइंस है, उसमें कितने अभी चल रहे हैं और कितने भी अंडर कंस्ट्रक्शन है। फ्रांस में आप देखिए 320, स्पेन में आप देखिए 320, जापान में सब 300, 300, 300 और भारत में 55। तो हमको ये सुधारना पड़ेगा कि नहीं, आप बताइए, क्योंकि इंडिया का जो रेलवे नेटवर्क है वो सबसे बड़ा है। अगर बात करें international standard for high speed rail की तो कुछ नहीं है। जो नई लाइन है वो 250 किलोमीटर प्रति घंटा तक उसमें चल जाएंगी, लेकिन बहुत सारे यूरोप एशिया में इन्होंने हाई स्पीड रेल डेवलप किया है। लेकिन बात वही है कि देखिए अगर आप कंपेयर करो, हमारे पड़ोसी को भी कंपेयर करो, चाइना को, जापान को, तो वहां पे साढ़े तीन सौ, तीन सौ तक ट्रेन चलेंगी, हमारे यहाँ स्लो है। तो सुपर फास्ट ट्रेन एक्चुअली में सुपर फास्ट नहीं, इसको करना पड़ेगा। सरकार बहुत कोशिश कर रही है, हम यहाँ पे सरकार को क्रिटिसाइज नहीं कर रहे हैं, ये क्रिटिकल एनालिसिस है। हम सिर्फ ये बता रहे हैं कि हमको, क्योंकि देखिए ट्रेन का दंश सबने झेला है। मुझे याद है कि एक बार मुझे इंटरव्यू के लिए जाना था, ठीक है, और वो इंटरव्यू था सुबह, सरकारी जॉब का इंटरव्यू था, तो वो अगले दिन था, मुझे लगा पहुंच जाएंगे, भाई ये जाड़े का समय था, वो शाम को पहुंचाई। दिमाग खराब यार, वो सबसे खराब एक्सपीरियंस रहा मेरा, है ना। तो वही है, चलिए कोई बात नहीं, फिलहाल जो है सो है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में बताइएगा कि आपको क्या लगता है, लेकिन अब ट्रेन की जो स्थिति है वो सुधर रही है। हमारे कोर्स को जरूर अवेल करें। कुछ रही पढ़ते रहिए, Siddhant Agnihotri साइनिंग ऑफ।